लाइफ में कोई भी knowledge तभी काम का है जब वो on time present है और life में maximum समस्यां इसलिए है क्योंकि आपकी maximum knowledge on time present नहीं होती और इसलिए confusions होते हैं कमाल की बात है कि चलो life की बात तुम बाद में करेंगे लेकिन बढ़ाई में भी exam time में भी आपके बहुत सारे answers या आपने जो भी content याद किया है जो भी question answer आपने पड़े होगे हैं वो time पर याद नहीं आ रहे होते हैं और इसी बात के marks करते हैं सोचे ना तयारी तो आप 100% की करके जाते हैं कुछ छोड़के थोड़ी जाते हैं सोचे ना कि आप maximum question के answer याद करके जाते हैं लेकिन ऐसा क्यूं होता है कि फिर भी कुछ percentage कम आती है हमारी क्यूं we make silly mistakes क्यूं हमें exam phobia होता है क्यूं exam बढ़ा serious माना जाता है क्यूं exam के दिन हैं या हमें confidence है कि हमें आते हैं ऐसा सब क्यूं होता है क्योंकि आपकी एक skill आज तक ट्रेंड नहीं हुई और वो है recollection skill कभी किसी ने यह नहीं सिखाया कि कैसे याद करें कि time पर याद आ है कभी किसी ने इस बात की चिंता भी नहीं की कि कैसे याद करें कि जिंदगी पर य नहीं मिलेगा लेकिन इस प्रोग्राम में आप इन्हीं आंसर को खोचते खोचते बन जाएंगे आपके दिमाग के बाहुबली बाहुबली मुवी देखिए अगर मैं आप से कुछ कुछ पूश्चन्स पूछता हूँ बाहुबली मुवी से रिलेटेड तो क्या आप आंसर बाहुबली राइट अच्छा बताईए उसके बेटे का नाम जो की सेकंड पार्ट में में लीड करता उसका नाम क्या था आपको याद आ रहा होगा महेंद्र बाहुबली बाहुबली के दौनों पार्ट के अंदर एक बहुत बड़े सामराज्य के बारे में चर्चा हुई बहुत बड़े सामराज्य के ऊपर ही सारी फाइट थी आप बता सकते हैं वो सामराज्य का नाम क्या है मुझे पूरा यकीन है आपको याद आ रहा होगा माईश मती सामराज्य चलिए मैं आपसे एक सवाल और पूछता हूँ बाहुबली में जो अमरेंद्र बाहुबली का भाई था जो की मेंड विलन था जिसने सारे खराब काम किये थे और जिसको एंड में मारा जाता है उसका नाम क्या था आपको याद आ रहा होगा कि भलाल देव वो था चलिए बताइए भलाल देव ने फर्स पार्ट में कौन से जानवर से पहली लड़ाई की थी जैसे ही मै मैं कह रहा हूं आपके दिमाग में आ रहा होगा बुल से की थी राइट मैं जो जो बोलता जा रहा हूं आप बिना टाइम वेस्ट किये आपका ब्रेन उसका आंसर दे रहा है लेकिन यहां एक कमाल की और सोचने वाली इंपॉर्टन बात है क्या आप बहु वाली पिच्चर देखते वक कोई copy, pen, diary, notebook लेकर गए थे कि कभी जिंदगी में इसका एक्जाम हुआ तो इसके questions तो याद करके रखें क्या ऐसा हुआ था कि आपने यह पिच्चर याद करने के purpose से देखी थी नहीं क्या आपको पता था कि इस वीडियो में मैं instant आपका एक्जाम लेने वाला लां इस movie का नहीं तो फिर आपके marks अच्छे कैसे आ रहे हैं क्योंकि यह है आपकी permanent memory कोई ऐसा factor है movie देखते वक जो brain उस information को permanent memory बना रहा है और वो ही सारे factor आज के formula में हम सीखने वाले हैं ऐसा क्यों होता है कि पढ़ाई के साथ यह नहीं होता movie कभी हम याद करने के लिए नहीं देखते फिर भी याद हो जाती है पढ़ाई हम याद करने के लिए करते हैं फिर भी याद नहीं होती है ऐसा क्यों होता है तो अम इन सब के answers ढूंते ढूंते एक दिन आप भी बन जाएंगे दिमाग के बहु बले तब तक के लिए be intelligent be happy जुड़े रहे हैं थैंक यू हुआ हुआ है